गर्मी के शुरू होते ही जंगलों में आग लगने की खबरे तेज हो गई हैं कुमाओं के जंगल धुधु कर जल रहे हैं और वन विभा के दावे धरे के धरे रहे गए हैं जंगलों में लग रही आग से ना केवल वन जीवों को साथ ही प्राकर्तिक संपदा को भी खासा नुकसान होता है वहीं वन अधिकारी हालातों को नियंतर्ण में करने की बात कह रहा है वहीं एक्सपर्ट की माने तो ये जंगलों में आग लगना सरकार और वन विभाग का फेलियर है स्मर्णी को सिस्टम को है वह नश्ट हो जाता है तो इको सिस्टम का नस्ट होना एक सिस्टम दूसरे उसक्राशत निकल रहा है तो इतने पौधे, इतनी कार्मडाय अक्षाइट वहां से मौन अक्षाइट निकली, यह जहरीली कैसेज भी उसमें हैं, तो इससे पौधू में जो और पौधे भी हैं, जीव, जन्तू, और मनिश्यू में तो पढ़ी रहा है प्रवाव, पता नहीं या तो सरकार का कुछ कही उनका जाता प्रेम बनी जीवू से था, और अपने जो फोरेज के लिए जाते थे, घास पूष के लिए जाते थे, उसके बिना वो बजजित रह जाएंगे वन विभाक के उत्री वृत कुमाओं के अंतरगत आने वाले अलमोडा, बागेश्वर, चमपावत और पितोरागड में अब तक आग लगने की सोलहे घटनाएं सामने आ चुकी हैं, जिससे करीब 32 हेक्टेयर वन खशेतर प्रभावित हुआ और 73 हजार रुपई की जनपतियां नश्ट हो गई हैं, वन संरक्षक का कहना है कि दावा नल पर काबू के लिए क्रूस स्टेशन बनाए गए हैं, बागेश्वर जनपत में 29 बनाए गए हैं, पितोरागड में 99 में हैं और 25 कुल हमारे व्रत के अंदर 26 क्रूस स्टेशन बनाए गए हैं, अभी तक हबी तक 12 खटनाए रिजर फ्रॉरेस्ट में हुई हैं और जिसमें करीव 26.75 हेक्टेर आरक्षिदवर प्रभावीत हुआ है, सिविलो पंचायद में 4 हेक्टेर प्रभावीत हुआ है, कुल 16 क्रूस स्टेशन बनाए हैं Umsन में 32.75 हेक्टेर आख्यर प्रभावावीत हुआ जनवरी महीने से ही वन विभाग फायर सीजन की तयारी में जुटा है बावजुदिस के लगातार बढ़ती घटनाय सारे इंतजामों की पोल पठी खोल रही है जंगलों में आग लगने के प्रती समय रहते सचित नहीं हुए तो भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है इससे बचने के लिए वन विभा को एहम कदम लेना होगा हल्दुवानी से तारा जोशी, अलमोडा से निर्मल उपरीती की रिपोर्ट